chhaya वर्मा जी हैं, राज्यसभा सांसद हैं। सबसे पहला सवाल मैं आपसे पूछूँगा, आपने इस पूरे मसले को लेकर सदन में आ, उठाया है, अब आपकी क्या डिमांड है और आपने इस पूरे मसले को सदन में क्यों उठाया?
पूरे मसले को सदन में उठाना बहुत ज़रूरी था ताकि पूरा देश जाने कि केंद्र सरकार छत्तीसगढ़ के चावल को क्यों नहीं खरीद रही है। हमारे मुख्यमंत्री जी आदरणीय Bhupesh Baghel जी इस संबंध में वित्त मंत्री जी से मिले, खाद्य मंत्री जी से मिले, प्रधानमंत्री जी से भी मिलने का समय उन्हें नहीं मिला तो उन्होंने उनको पत्र लिखा। मैं स्वयं खाद्य मंत्री जी से मिली हूँ। उनका कहना था, साफ कहना था उनका कि आप छत्तीसगढ़ में धान को समर्थन मूल्य से ज़्यादा में खरीद रहे हैं, इसलिए हम आपका चावल सेंट्रल पूल से नहीं खरीद सकते। तो हमारी मांग ये है कि 2017-18 में जब छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी तब आपने नियम में संशोधन करके चावल खरीदा, तो अब क्यों नहीं? जब आपको उद्योग लगाना होता है कहीं पे तो आदिवासियों की जमीन में आप उद्योग लगा देते हैं नियम में शिथिल करके। जब आपको एयरपोर्ट बेचने का था, एयरपोर्ट बिक नहीं रहा था तो आप उसके नियम में संशोधन करके तुरंत बेच दिए। अगर मैं देश की सुरक्षा की बात करूं तो राफेल हवाई जहाज जिसके बारे में इतना चर्चा हुआ, 136 खरीदना था, लेकिन आपने नियम में संशोधन करके मात्र 36 खरीदे। आप एक तरह तो उद्योगपतियों को फायदा देने के लिए आप नियम में तुरंत संशोधन कर देते हैं, नियम में शिथिल कर देते हैं, लेकिन जब छत्तीसगढ़ के किसानों के चावल खरीदने की बात आती है तो आप नानुकर करते हैं। आप एक तरह से किसानों के साथ धोखा कर रहे हैं। मैं तो कहती हूँ कि ये बहुत निंदनीय काम है। मतलब केंद्र सरकार नहीं चाहती कि किसानों का भला हो, किसानों का चावल वो खरीदे।
जी, तो मेरा सवाल छाया जी अब ये बनता है कि आप ये कह रही हैं कि किसान किसानों के धान खरीदने की जब बारी आती है तो केंद्र सरकार वहां पर शिथिलता अपनाती है। क्या डिमांड करती हैं केंद्र सरकार से, मोदी सरकार से क्या आप डिमांड करती हैं, क्या वो नियमों में ढील दे, कानून को बदले?
देखिए, केंद्र सरकार को छत्तीसगढ़ का लोहा चाहिए, केंद्र सरकार को छत्तीसगढ़ का कोयला चाहिए, बिजली चाहिए, पानी चाहिए, आयरन ओर चाहिए, सब चीज़ चाहिए, लेकिन चावल नहीं चाहिए। ये तो बहुत गलत बात है। हमारे मुख्यमंत्री जी खाद्य मंत्री जी से मिले हैं, उन्होंने आश्वासन दिया है कि हम प्रधानमंत्री जी से चर्चा करेंगे और हमें उम्मीद है, छत्तीसगढ़ के लोगों को उम्मीद है, अभी भी रास्ता खुला है, हमें लगता है कि वो सेंट्रल पूल से चावल खरीदेंगे।
हम अभी कुछ दिनों पहले हम रायपुर गए थे, जब वहाँ पे गांधी पदयात्रा चल रही थी, हमने कई लोगों से बात की और मुख्यमंत्री जी का इंटरव्यू भी किया, तो उन्होंने कहा था कि आ, किसानों से अनाज खरीदने के बाद उनकी आय में ज़्यादा उनको ज़्यादा आय हुई है, फ़ायदा बहुत ज़्यादा हुआ, शराफा बाजार में भी चौरासी फीसदी से ज़्यादा बिकवाली हुई है। तो क्या माना जाए कि किसानों को लेकर जो आप लोग नीति अपना रहे हैं वो केंद्र सरकार नहीं अपना रही है? अगर अगर केंद्र सरकार आपकी बात नहीं मानती है तो आगे का रास्ता क्या बचता आपका?
अभी तो आगे का रास्ता बिल्कुल अख्तियार करेंगे, सोचेंगे, लेकिन हमने जो वादा किया है किसानों से, हमारी सरकार ने जो वादा किया है पच्चीस सौ रुपये में धान के समर्थन मूल्य में खरीदने का, वो हम खरीदेंगे। और चावल जहां तक केंद्र सरकार खरीदेगी नहीं खरीदेगी ये अभी समय बताएगा क्या होगा, बाद में उसके बारे में डिसीजन लेंगे।
नहीं, प्रदर्शन की आप लोग लगातार ये बात करते रहे कि अगर किसानों की बात आ, आ, नहीं सुनी केंद्र सरकार ने तो आप लोग धरना प्रदर्शन भी करेंगे और केंद्र सरकार को बताएंगे कि नहीं, आपको किसानों की बात माननी होगी।
आ, हमारी एक प्लानिंग थी, हमारे मुख्यमंत्री जी और सभी सीनियर लीडर मिल के एक प्लानिंग किए थे कि तीस तारीख को बाई रोड दिल्ली तक पहुंचने का था, लेकिन अयोध्या वाला मामला आया तो उस बीच फिर कैंसिल हो गया है। संभवतः हमारे लीडर लोग, हमारे सीनियर लीडर लोग प्रोग्राम बनाएंगे। जैसा किसानों की हक की लड़ाई हम सड़क से लेके सदन तक लड़ते रहेंगे।
लेकिन किसानों की हक की लड़ाई लड़ते रहेंगे आप, लड़ते रहेंगे। chhaya वर्मा जी हमारे साथी, जिनका साफ ये कहना है कि जब आपको छत्तीसगढ़ का कोयला चाहिए, बॉक्साइट चाहिए या दूसरे पदार्थ चाहिए तो आप नियमों में संशोधन कर देते हैं, ढिलाई बरत लेते हैं, लेकिन जब किसानों की धान खरीदने की बात आती है, अनाज खरीदने की बात आती है, तो क्यों नहीं आप नियमों में संशोधन करते हैं।